तो इस बीच एक badi khabar सामने आ रही है। इस वक्त की badi khabar आपको बता देते हैं, ये बड़ी जानकारी आपको कैथल से जुड़ी हुई दे देते हैं। तो ये badi khabar फिलहाल Hisar से सामने आ रही है। आपको Hisar से ये खबर बता देते हैं, वार्डन ने लगाया सेक्सुअल हैरेसमेंट का दबाव बनाने का आरोप। तो प्रिंसिपल, डी पी सी समेत कई लोगों के खिलाफ केस फिलहाल दर्ज किया गया है। ये badi khabar, केस दर्ज कर मामले की छानबीन में पुलिस जुट चुकी है और मामले में अभी तक किसी की भी गिरफ्तारी फिलहाल नहीं की गई है। तो यानी कि आरोप लगाया गया है, लेकिन अभी तक इस मामले में किसी की गिरफ्तारी हुई नहीं है। छानबीन लगातार जारी है। स्कूल के प्रिंसिपल पर सेक्सुअल हैरेसमेंट करने का आरोप लगा है। Hisar से बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, वार्डन ने सेक्सुअल हैरेसमेंट करने का आरोप लगाया है। तो प्रिंसिपल, डी पी समेत कई लोगों के खिलाफ केस दर्ज हुआ है।
और तीन साल से मेरे काम की कोई भी कंप्लेन किसी ऑफिस में या ना बच्चों ने की ना पेरेंट्स ने की। मैं ठीक से उसको चला रही हूँ हॉस्टल को। तीन साल बाद अचानक से एक डी पी सी यहाँ पे चेंज होके आए, तो उन्होंने आकर हॉस्टल में सुपरविज़न के टाइम पे मेरे साथ बहुत गलत शब्दों का इस्तेमाल किया। और साथ में थे एक D P C A P C A P C Anil Yadav. उन्होंने मुझे कहा कि जब ये गैस जलाओगे तो मैडम को साथ में खड़े कर देना, मैडम भी साथ में फट जाएगी इस पाइप के। वो मेरे से बहुत ही गलत तरीके से बात करने लगे। अब उनके गलत तरीके से बात करने का मतलब मुझे अगले दिन समझ में आया कि वो मेरे ऊपर ये प्रेशर बना रहे थे। अगले दिन ही जो प्रिंसिपल भी उसी दिन पदभार संभाला था, प्रिंसिपल ने अगले दिन मुझे ऑफिस में बुला के कहा कि मैडम जैसे कल डी पी सी सर आए थे, अनिल यादव और ज्ञान सिंह, उन्होंने आपसे गलत तरीके से बात की, ऐसे कोई बात नहीं करेगा अगर आप जो है ना हमारे साथ थोड़ा सा कोऑपरेट करोगे।
तो इस पर अधिक जानकारी के साथ प्रवीण हमारे साथ जुड़ चुके हैं। प्रवीण, आपसे जानकारी चाहेंगे कि जिस तरीके से एक वार्डन की तरफ से प्रिंसिपल और डी सी पी दोनों पर ही एक आरोप लगाया गया है कि डी पी सी और प्रिंसिपल दोनों ने उसके साथ यौन उत्पीड़न किया था, उसके साथ बार बार छेड़खानी जैसी घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा था, सेक्सुअल हैरेसमेंट का यह आरोप बेहद गंभीर मुद्दा। ऐसे में अभी तक जांच कहां तक पहुंची, कितनी सच्चाई?
जी, इस मामले में बताना चाहूंगा, Hisar के केंद्रीय विद्यालय स्थित स्कूल की एक वार्डन ने जो एक प्रिंसिपल और अन्यों पे जो एक सेक्सुअल हरासमेंट का, का दबाव करने का आरोप लगाया है। पुलिस ने इस मामले में मामला दर्ज कर लिया है। मामला दर्ज करके पुलिस ने अभी छानबीन शुरू कर दी है। पुलिस का कहना है कि इस मामले में एक पक्ष की तरफ से हमने मुकदमा दर्ज करके छानबीन शुरू कर दी है, दूसरे पक्ष से अभी जांच जारी है। उन महिला ने आरोप लगाया कि वह वहां काम करती थी और इसी दौरान प्रिंसिपल और अन्यों ने उसे गलत और भला बुरा कहा। जी
ठीक प्रवीण, साथ ही हम आपसे ये भी जानकारी चाहेंगे कि अभी तक क्या स्कूल प्रशासन की तरफ से इस पर किसी भी तरीके की टिप्पणी की गई है?
जी, अभी स्कूल प्रशासन की तरफ से इस मामले में अभी कोई टिप्पणी नहीं की गई है। वैसे आ, उनकी तरफ से यही कहा जा रहा है कि जो आरोप लगाए हैं वो निराधार है और इस मामले को लेकर अभी कोई जांच भी चल रही है महिला की मामले को लेकर।
हम्म चलिए ठीक प्रवीण, बहुत धन्यवाद आपका तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।